अमेठी, अफवाहों के बाजार में लगा विराम। जनपद अमेठी के गौरीगंज क्षेत्र में जनता के लोकप्रिय व जनप्रिय विधायक राकेश प्रताप सिंह का इस समय सुल्तानपुर लोकसभा सीट से चुनाव लड़ने को लेकर अफवाहों का बाजार काफ़ी गर्म है। जब मीडिया विधायक राकेश प्रताप सिंह के पास जानकारी लेने के लिए पहुँची तो उस समय वो जनता दरबार में आम जनता की समस्या सुनने में काफ़ी व्यस्त रहे, लेकिन बाद में जब विधायक जी की नज़र मीडिया कर्मियों पर गई तो तुरंत बिना देरी किए हुए मीडिया से मुखातिब हुए। सवाल जवाब में विधायक जी ने सुल्तानपुर से लोकसभा चुनाव लड़ने की बात सिरे से खारिज कर दिया और उन्होंने सारी बात अपने राष्ट्रीय अध्यक्ष व पार्लियामेंट्री बोर्ड के ऊपर डाल दिया और सवालों के जवाब से बचते व किनारा काटते नजर आए। पावर ऑफ JANADHIKAR News से समर बहादुर सिंह की रिपोर्ट।
के गौरीगंज में विधायक राकेश प्रताप सिंह के निवास स्थान पर। सर, जैसा ये सुनने में आ रहा है कि सूत्रों से पता लग रहा है कि आप सुल्तानपुर से लोकसभा सीट पे दावेदारी कर रहे हैं, इसी के बारे में जानकारी चाहिए।
अभी तो गठबंधन में वो सीट किसको जा रही यही नहीं तय हुआ है। ये मैं राष्ट्रीय पार्लियामेंट्री बोर्ड है, माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी हैं, सुल्तानपुर सीट सपा को मिलेगी, बसपा को मिलेगी, पहले तो ये तय हो और उसके बाद जो पार्लियामेंट्री बोर्ड तय करेगा कि किसको वहाँ चुनाव लड़ना है। और मैंने तो आवेदन भी नहीं किया है सुल्तानपुर के लिए। समाजवादी पार्टी की तरफ से एक निर्देश था कि जो भी लोकसभा लड़ने चाह लड़ना चाहते हैं लोग वो आवेदन करें, तो उसमें लगभग चौदह लोगों ने वहाँ आवेदन किया है, उसमें मैंने आवेदन भी नहीं किया है। तो ऐसा कोई हमारे संज्ञान में तो नहीं है कि मैं वहाँ लड़ने जा रहा हूँ। अब सूत्र बता रहे हैं तो सूत्र की कहीं पे बात हुई होगी। बाकी समाजवादी पार्टी का कार्यकर्ता हूँ, माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी का जो भी निर्देश होगा उसका पालन होगा।